महुआ मोइत्रा को हाल में कैश फॉर क्वेरी मामले में अपनी सांसदी गंवानी पड़ी। संसद सदस्यता की बहाली के लिए अब वो जूझ रही हैं। संसद में उनकी दोबारा वापसी पर बहुत से इफ एंड बट लगे हुए हैं। महुआ का निष्कासन लगातार सुर्खियों में बना रहा। पैसे लेकर सवाल पूछना यानी कैश फॉर क्वेरी का खेल पुराना है। इसका पहले पुराना मामला एचजी मुदगल का है। ये बात उन्नीस सौ इक्यावन की है। महुआ से मिलाकर तब से तेरह सांसद इस चक्कर में संसद से सदस्यता गंवा चुके हैं। 2005 में 11 सांसदों को कैश फॉर क्वेरी में अपनी सदस्यता से हाथ धोना पड़ा था। संसद में महुआ के निष्कासन पर चर्चा के दरमियान भी मुदगल का जिक्र आया। जब कभी संसद में एथिक्स की बात आती है तो उनका नाम अपने आप आ जाता है। क्या था एचजी मुदगल का केस? वो ऐतिहासिक केस कैसे बना ये बाद के लिए नजीर? उसमें Nehru जी की क्या भूमिका थी? आइए यहाँ उन सभी सवालों के जवाब जान लेते हैं। उन्नीस सौ इक्यावन की बात है, भारत की अंतरिम संसद में कैश फॉर क्वेरी का पहला मामला सामने आया। तब एचजी मुदगल ने बॉम्बे बुलियन एसोसिएशन को अपनी संसदीय सेवाओं की पेशकश की थी। बुलियन एसोसिएशन के एक बोर्ड सदस्य ने तब तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू को इस बारे में जानकारी दी। उस सदस्य ने बताया कि एक सांसद एसोसिएशन के लिए संसद में समर्थन करने को तैयार है। इसके बदले में उन्होंने बीस हजार रुपए के पेमेंट की मांग की है। इसी के बाद ये पूरा स्कैम सामने आ गया। अपने पक्ष में संसद में माहौल बनाने के लिए बोर्ड ने पांच हजार रुपए देने पर हामी भरी थी। एसोसिएशन ने हजार रुपए का भुगतान भी मुदगल को कर दिया था। हालांकि तब तक Nehru सतर्क हो गए थे, उन्हें इसकी सूचना मिल चुकी थी। इसके बाद Nehru ने सांसद को बुलाया। मुदगल ने आरोपों से इनकार कर दिया। ये और बात है कि Nehru मुदगल की सफाई से संतुष्ट नहीं हुए। तत्कालीन पीएम ने मुदगल के आचरण की जांच के लिए संसदीय समिति को प्रस्ताव भेजा। इसके पहले Nehru स्पीकर जीवी मावलंकर के समक्ष ये मामला लेकर आए थे। Nehru ने सदन को भी बताया कि कैसे मुदगल ने बुलियन एसोसिएशन से जुड़े सवालों को संसद में उठाया। इस समिति की अध्यक्षता टीटी कृष्णमाचारी ने की थी। समिति में चार दूसरे सदस्य भी थे। समिति ने अगस्त उन्नीस सौ इक्यावन में अपनी रिपोर्ट संसद में पेश की। इसमें मुदगल को एसोसिएशन के साथ मिलीभगत का दोषी माना गया था। इसके एक महीने बाद 24 सितंबर उन्नीस सौ इक्यावन को Nehru ने सदन में मुदगल के निष्कासन का प्रस्ताव पारित किया था। मुदगल ने बुलियन एसोसिएशन के स्टाफ को लिखे हर पत्र पर अपना पक्ष सदन में मजबूती के साथ रखा था। तब उन्होंने Nehru और कृष्णमाचारी पर जोरदार हमला किया था। क्षेत्रीय कार्ड खेलने से भी वो नहीं चूके थे। इसके पहले कि सदन उनका निष्कासन करता, मुदगल ने खुद अपना इस्तीफा दे दिया था। संसद पहुंचने से पहले मुदगल का बेहद दिलचस्प करियर रहा। उनका पूरा नाम हचेश्वर गुरु सिद्धा मुदगल था। कर्नाटक के हुबली में 1899 में मुदगल का जन्म हुआ था। 1920 के आसपास वो अमेरिका चले गए थे। उनका ग्रेजुएशन न्यूयॉर्क कॉलेज से हुआ। इसके बाद उन्होंने कोलंबिया यूनिवर्सिटी से एमए किया। अमेरिका से रहते हुए वो साप्ताहिक समाचार पत्र नीग्रो वर्ल्ड के संपादक बन गए। अमेरिका में 17 साल रहने के बाद मुदगल वापस भारत लौट आए। अमेरिका के अनुभव का इस्तेमाल करते हुए उन्होंने कई पब्लिकेशन शुरू किए। वो वीकली जनरल इंडियन मार्केट के भी पब्लिशर थे। 1950 में वो doctor B R Ambedkar, G V Mavalankar और सरदार वल्लभ भाई पटेल के साथ प्रोविजनल पार्लियामेंट का हिस्सा बने।